दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूनियन बैंक अकाउंट में आधार नंबर लिंक कैसे करें घर बैठे। अपने मोबाइल से ही घर बैठे आप यूनियन बैंक में अपना आधार लिंक कैसे करें, इसका पूरा प्रोसेस बताया जाएगा। वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा वॉच करिएगा। सबसे पहले आपको एक ब्राउज़र ओपन कर लेना होगा। जैसे आप ब्राउज़र ओपन करिएगा, यहाँ पे आपको लिखना होगा यूनियन बैंक। जैसे यूनियन बैंक लिखिएगा, यूनियन बैंक, और इतना लिख के आपको सर्च कर देना। जैसे सर्च करिएगा कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा और आपको पहले वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना, union bank of India dot G C O dot in, इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करिए कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आपको यहाँ पे थ्री लाइन दिख रहा है, थ्री लाइन पे क्लिक करना है, आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको अप्लाई ऑनलाइन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करिएगा, नीचे देख सकते हैं आपको इतना ऑप्शन देखने को मिल रहा है, लेकिन आपको जाना है अप्लाई ऑनलाइन पे, आपको इस पर क्लिक करिएगा। जैसे क्लिक करिएगा नीचे जाइएगा, फिर फिर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा काफ़ी सुविधाएं, सेविंग अकाउंट, दुनिया बहुत सी सुविधाएं हैं। आपको यहाँ पे लिंक योर आधार नंबर देख सकते हैं, आपको नीचे से तीसरा नंबर है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करिएगा आपको ऐसा इंटरफेस सामने खुल के आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख लीजिएगा, पहले आपको बारह डिजिट का अकाउंट नंबर डालना है पहले वाले में, फिर आपको री एंटर अकाउंट नंबर डालना है, फिर नाम डालना है। फिर दूसरे वाले में जब आज आइएगा वहाँ पे आधार नंबर, फिर री एंटर आधार नंबर, फिर यहाँ पे नाम, फिर मोबाइल नंबर, फिर ईमेल आईडी। चलिए फिल कर लेते हैं, उसके बाद आपसे बात करते हैं। देख लीजिएगा, इतना फिल कर लीजिएगा। जैसा आप देख सकते हैं पंद्रह डिजिट का आपको अकाउंट नंबर डालना है और यूनियन बैंक यूनियन बैंक में पंद्रह डिजिट का अकाउंट नंबर रहता है। चलिए अकाउंट नंबर फिल कर लेते हैं। इसके बाद आपको पूरा प्रोसेस समझाया जाएगा, इसके बाद आपको क्या करना है क्या नहीं करना है पूरा प्रोसेस समझाया जाएगा। चलिए अकाउंट डिटेल फिल कर लेते हैं और फिल करने के बाद वीडियो में बने रहिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like subscribe share and comment जरूर करिएगा। पहले वाले बॉक्स में आपको अकाउंट नंबर डालना है, इसके बाद दूसरे वाले में जस्ट उसके नीचे इसमें आपको वही अकाउंट नंबर फिर से रिपीट करना है। और चलिए अकाउंट नंबर फिल कर लेते हैं दोबारा। मिसमैच हो जाएगा तो नहीं हो पाएगा, मिसमैच नहीं होना चाहिए। और इसके बाद आपको नी-, फिर उसी के नीचे आपको आना है, वहाँ पे जो आपके अकाउंट में आधार में नंबर नाम होगा आपका, सॉरी जो नाम होगा वो नाम यहाँ पे आपको फिल कर देना है। जैसे नाम फिल करिएगा फिर आपको नीचे देखने का ऑप्शन मिल जाएगा आधार कार्ड बारह डिजिट। यहाँ पे आपको आधार नंबर जो है आपका वो बारह डिजिट आपको यहाँ पे फिल कर देना इस वाले बॉक्स में। चलिए बारह नंबर का हम आधार नंबर फिल कर देते हैं, बारह डिजिट का आधार नंबर फिल करिएगा। फिर उसके बाद आपको नीचे फिर री एंटर आधार नंबर ये बॉक्स फिल कर लीजिएगा। इसके बाद आपको नीचे आ जाना है। चलिए फिल कर लेते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस समझाते हैं। इसके बाद आपको नीचे वाले पे देख सकते हैं, नीचे वाला बॉक्स दिखाई देगा आधार री एंटर। <coughs> अब आपको आधार फिर से रिपीट कर देना।
और वीडियो अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर अपने दोस्तों के पास शेयर करिएगा, जितने जान पहचान वाले होंगे उनके पास शेयर करिएगा ताकि उनको भी नॉलेज पता चले और वो भी घर बैठे अपना ऑनलाइन कर सकें आधार लिंक। किसी भी बैंक में आप कर सकते हैं, हर बैंक आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इसके बाद आपको नीचे मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर फिल करने के बाद देखिए आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा ईमेल आईडी का, आपको सिंपल ईमेल आईडी फिल कर देना है। जैसे ईमेल आईडी फिल करिएगा और आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे देख सकते हैं आप इतना फिल कर लीजिएगा, आपको एक बार चेक कर लेना, चेक कर लीजिएगा। चेक करने के बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा, सबमिट हो जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो please like subscribe share and comment जरूर करिएगा। और अगर आप देख सकते हैं कि सबमिट वाले ऑप्शन पे बस आपको क्लिक कर देना, बाकी कुछ भी करने का ज़रूरत नहीं है। जैसे सबमिट वाले पे क्लिक करिएगा, एक आपके नंबर पे ओटीपी आएगा और उसको ओटीपी फिल करके आप लॉगिन हो जाएगी। जैसे कि इनका पहले से ही आधार रजिस्टर्ड है तो इसलिए इनका नहीं हो पाया, आप करिएगा तो एक ओटीपी आ जाएगा, ओटीपी डाल के एक नंबर आएगा, ओटीपी फिल कर दीजिएगा और कंफर्म कर दीजिएगा। Thank you.